नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। दोस्तों, आज की जो नौकरी आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, permanent नौकरी है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की नहीं है। ऐसे बच्चे जिन्होंने अप्रेंटिसशिप की है उनके लिए अपॉर्चुनिटी है। तो इसके बारे में आपको याद होगा, मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने 10 ऐसे विभाग बताए थे जिसमें अप्रेंटिसशिप के बाद आप लोग जो है एलिजिबल होते हैं नौकरियों के लिए। तो उनमें से ही एक यह विभाग है जिसमें आप लोग अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो बहुत बड़ी संख्या में बच्चे ये बोलते हैं अप्रेंटिस के बाद हमारे लिए नौकरी नहीं आती, तो भैया ये आप लोगों के सामने नौकरी है। अप्रेंटिस आपने कहीं से भी की हो, प्राइवेट विभाग से या गवर्नमेंट विभाग से, लेकिन वो रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए, आप लोग इसका फॉर्म फिल कर पाएंगे। फॉर्म इसका ऑफलाइन है, पैसा किसी प्रकार का नहीं लगना, बस जो पोस्ट ऑफिस के चार्जेस हैं वो लगेंगे क्योंकि इसका ऑफलाइन फॉर्म है। फॉर्म को आपको स्पीड पोस्ट से पहुंचाना है। मैं आप लोगों को सारी जानकारी इस वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। वीडियो में आप लोग बने रहें ताकि आपको सारी जानकारी मिल जाए। फॉर्म मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, फॉर्म की चिंता मत करो, इसी वीडियो में डिस्क्रिप्शन में आपको फॉर्म मिल जाएगा। सबसे पहले आप लोगों को एक चीज़ बता दूँ, हेडक्वार्टर जो आप लोगों का सदर्न नेवल कमांड कोची है, वहाँ की वैकेंसी है, वहीं आपकी पोस्टिंग होगी। प्लेटर एस के एक वैकेंसी है, वैकेंसी का काउंट बहुत कम है, पहले ही बता दूँ, ज़्यादा वैकेंसी नहीं है। मिल राइट फिटर, फिटर का एक यहाँ पर कंफ्यूजन दे रखी है कि सिंपल फिटर नहीं दे रखा, तो मैंने इन लोगों को आफ्टरनून में फ़ोन किया, इन लोगों ने बोला कि आप, आप बच्चों से अप्लाई करवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। एक से ज़्यादा वैकेंसीज भी दे रखी है, जैसे फिटर मिल राइट है, उसके बाद जो है यहाँ पर और भी है फिटर की, उसके बाद एक और दे रखी है। तो जो दो अलग अलग कैटेगरी में अप्लाई करना चाहता है कर सकता है, उसको फिर दो फॉर्म फिल करने पड़ेंगे, ठीक है। इसमें दो वैकेंसी है, दोनों अनरिजर्व में 10th प्लस अप्रेंटिसशिप मांगा हुआ है। उसके बाद मशीनिस्ट की वैकेंसी लंबे समय बाद आई है, इसमें 10th प्लस अप्रेंटिसशिप इन्होंने मांगा हुआ है। आइस फिटर एक वैकेंसी है। उसके बाद जो है यहाँ पर शिप राइट 7 वैकेंसी है, कैटेगरी वाइज आप लोग देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन 10th प्लस अप्रेंटिसशिप है, ध्यान रखना। उसके बाद ब्लैक स्मिथ है और रिगर है, रिगर की नहीं आती वैकेंसी, लेकिन इस बार आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। इंस्ट्रूमेंट फिटर 10th प्लस आप लोगों का अप्रेंटिसशिप। उसके बाद पेंटर है, 10th प्लस अप्रेंटिसशिप। वेल्डर में भी सेम कंडीशन, फिटर आर्म है जो आप लोगों का आर्मामेंट है उसमें भी आप लोगों के लिए सेम कंडीशन। फायरमैन के लिए आप लोगों की जो क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन आप लोग देख सकते हैं, और कुछ यहाँ पर इन्होंने फिजिकली कुछ चीज़ें दिखाई गई है और आप लोग प्लीज़ इसे देख लेना। सिविलियन मोटर के लिए 10th मांगा है और 10th के साथ ड्राइविंग लाइसेंस आप लोगों का होना चाहिए, वो भी 1 ईयर प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के साथ हैवी मोटर व्हीकल में, एच एम वी जिसे बोला जाता है। वार्ड सहायिका, इसमें जो है आप लोगों का 10th मांगा है और आपका जो है यहाँ पर some experience in the trade, experience compulsory नहीं है, बिना एक्सपीरियंस के भी अप्लाई कर पाओगे। तो सिंपल 10th बेस की वैकेंसी ये वार्ड सहायिका की है। उसके बाद आप लोगों का बियरर जो है यहाँ पर 10th पास आप लोगों को माना है, 6 मंथ का एक्सपीरियंस कंपलसरी नहीं है। उसके बाद सिनेमा प्रोजेक्ट प्रोजेक्शनिस्ट जो होते हैं उनके लिए 10th मांगा है और 2 साल का एक्सपीरियंस अप्रोप्रिएट फील्ड में मांगा है, which is not compulsory.
आप लोगों का बगलर इंस्ट्रक्टर है, इसमें आप लोगों का 10th मांगा है और साथ में knowledge of music from staff ने जो आप लोगों का नोटेशन होता है वो। उसके बाद आप लोगों का टेलीफोन ऑपरेटर जीडीई है, उसके लिए 10th मांगा है। इंग्लिश आपको आने चाहिए, प्रोफिशिएंसी इन आप लोगों का handling of P B X. P B X के लिए आप लोग गूगल पे देख लेना, आपको पता चल जाएगा। एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पर जो है एक इम्पोर्टेंट चीज़, हम इंग्लिश की क्लासेस आप लोगों के लिए जल्द स्टार्ट करने वाले हैं। डिजिटल बोर्ड का मैं इंतज़ाम कर रहा हूँ, देखता हूँ कहीं से फंड इकट्ठा हो जाए और फिर जो है इंग्लिश क्लासेस चलाएंगे आप लोगों के लिए। तो मैंने कम्युनिटी पोस्ट में भी डाला था, बच्चे एग्री हुए हैं 86% के आसपास, तो इसके लिए वेट करो। Form Offline है, Form आपको विद the relevant document यहाँ पे पहुँचाना पड़ेगा। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोगों को सारी चीज़ें और दिख जाएगी। मैं नीचे बढ़ जाता हूँ, नीचे आप लोगों को यहाँ पर Form दिख जाएगा। Form बहुत ईजी है, आप चाहोगे तो मैं Form की वीडियो बना दूंगा। तो जो जो बच्चे इंटरेस्टेड है बताना यार, ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। आपने देख लिया होगा मल्टीपल पोस्ट में आपका अप्रेंटिस मांगा है, कंपलसरी है। और आप लोगों के लिए अगर इस पर कोई और मेरे पास क्वेश्चन आएगा तो बताऊंगा। सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा ये सारी जानकारी आपको बाद में दूंगा, क्योंकि अभी इसके रिलेटेड और भी डिटेल्स आनी है, सो आप लोग वेट कीजिए। और बाकी धन्यवाद, कीप इन टच, आप लोग जुड़े रहिए। और अगर कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए, किससे रिलेटेड टॉपिक पे वीडियो चाहिए, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करते रहा करिए, ताकि हमें जो है साथ के साथ आइडिया भी होता रहे कि बच्चे इस चीज़ की डिमांड कर रहे हैं। बाकी इस नोटिस का लिंक, Form का लिंक अटैच होकर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you.